तो दोस्तों अभी आप टाइम देखिए कितना हो रहा है, अभी ग्यारह ओ क्लॉक होने जा रहा है। और अब मैं आ गई हूँ अब मैं आ गई हूँ किचन में क्या करने के लिए। तो किचन में आ गई हूँ कद्दू दाल बनाने के लिए। पाँच मिनट दे रही हूँ मैं अपने आप को, दस मिनट दे रही हूँ एक्चुअली अपने आप को कि कद्दू और दाल उबलने के लिए चढ़ा देती हूँ, सीटी लग जाता है उसका तो ऑफ करके मैं चली जाऊँगी नहाने के लिए। तो चलिए कद्दू दाल बनाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, कद्दू को छिल लेना है अच्छे से। पीछे आपको गोल्डी दिख रही है तो मैं छिल लेती हूँ और उसको थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा टुकड़ों में कट कर लेती हूँ। और दाल को आपको कम से कम आठ से दस घंटे भिगो के रखना चाहिए, बट उतना अगर नहीं भिगो के रख सकते हो तो आधा एक घंटा भी भिगो के रख सकते हो तो बहुत अच्छा है। तो मैं क्या करती हूँ, दाल को भिगोई भी नहीं हूँ मैं, तो आठ दस घंटे क्या एक घंटे भी नहीं भिगोई हूँ। तो मैं दाल को अभी धोऊंगी और कद्दू के साथ ही डालूंगी। चलिए मिलते हैं।
Some time later.
दोस्तों अभी ग्यारह थर्टी हो रहा है, अब मैं जा रही हूँ नहाने के लिए पाँच मिनट।
और मुझ पे चिल्लाई है गाइस।
मैं इसको बोल रही हूँ कि तुम गोल्डी पहले जो तुम्हारा जो जूस पीना है वो जूस पी लो।
मम्मा के लिए अलग प्रायोरिटी है फिलहाल, मेरे लिए अलग प्रायोरिटी।
अब क्या प्रायोरिटी है मैं आपको बता देती हूँ। मैं इसको बोल रही हूँ कि तुम पहले जूस पी लो और उसके बाद जो तुम कर रही हो वो करो। बोल रही हूँ कि पहले जूस पी लो, जो तुम्हारा है वो कर लो, उसके बाद ये कर लेंगे आराम से बैठ करके। बट मेरा दिमाग ख़राब हो रहा है सीरियसली इस लड़की के चक्कर में। जूस वूस कुछ नहीं पी रही है, पहले मैं पहले मैं ऑर्डर करूँगी पहले मैं ऑर्डर करूँगी के चक्कर में फंसी हुई है। चलिए मुझे नहीं पता, मैं अभी मेरे को इरिटेशन हो रहा है फालतू का। इसको बोल रही हूँ तो समझेगी नहीं, वो वही करेगी जो इसके मन में है। तो उससे बेटर है कि मैं नहा लूँ, है ना। तो मेरा लेट भी हो रहा है पूजा का, तो मैं जा रही हूँ नहाने के लिए।
और तुम जाओ
हाँ मैं जा रही हूँ नहाने के लिए। अपना ये बैठ करके ऐसे ऐसे करती रहेगी, ये नहीं कि जूस पी ले। फिर मैं बोल रही हूँ छोड़ो छोड़ो, मैं जा रही हूँ नहाने के लिए।
जाओ तुम जाओ।
चलिए मिलते हैं थोड़ी देर के बाद।
Two hours later.
तो गुड इवनिंग दोस्तों, सॉरी गुड आफ्टरनून दोस्तों। पूजा हो चुका है, टाइम की अगर आप बात करें तो वन थर्टी हो रहा है। अब मैं जा रही हूँ कद्दू दाल जो है वो तड़का देने के लिए। तो चलिए साथ में किचन में चलते हैं, कद्दू दाल में तड़का दे करके काम खत्म कर देती हूँ, ताकि मैं आराम से जो है माँ बेटी तीन बजे के करीब में थोड़ा सा सोने चले जाएं। ठीक है, तो चलिए जल्दी जल्दी कद्दू दाल बनाते हैं।
Some time later.
तो कद्दू दाल बन के रेडी हो चुका है
Some time later.
दोस्तों। वंस अगेन अभी थ्री ओ क्लॉक हो रहे हैं और आ गई हूँ मैं और गोल्डी सोने के लिए। और गोल्डी दीदी, अगर आप भी आपको लगेगा कि बेड पे गोल्डी है, गोल्डी बेड पे नहीं है, क्योंकि गोल्डी दीदी गई है पॉटी मारने के लिए। मतलब ऐसा हो रहा है कि चॉकलेट से उसको एलर्जी है। दूध, जैसे आप सबको पता है कि मिल्क प्रोडक्ट से गोल्डी को सूट नहीं करता है, कोई भी मिल्क प्रोडक्ट गोल्डी को सूट नहीं करता है। आ, तो गोल्डी मुझे ना अभी गिफ्ट में ना बहुत सारे चॉकलेट्स आए, बहुत बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स। आ, बहुत सारे ब्रांड के हैं, बहुत सारे ब्रांड हैं जिनको प्रमोट करती हूँ, तो आपको दिवाली में उस ब्रांड के तरफ से जो है आपको कुछ ना कुछ गिफ्ट आता है। तो वो गिफ्ट में ना एक ब्रांड है जिसके तरफ से मुझे बहुत सारा चॉकलेट आया है। ठीक है, मैं तो चॉकलेट खाती नहीं हूँ। मैं मुझे ऐसा होता है कि जब मैं सो के उठती हूँ ना, चाहे मैं आधे घंटे के लिए ही क्यों ना सो के उठूँ, चाहे पाँच मिनट के लिए ही मेरी नींद क्यों ना लगी हो, मुझे मेरे बाबा से आया है, मेरे बाबा को भी ये चीज़ था। और तो जब सो के उठते थे ना, बाबूजी को भी देखती थी मैं अपने बाबा को, तो वो कुछ ना कुछ मीठा खाते थे। तो मेरा सेम है, जब मैं सो के उठती हूँ ना उसके बाद भैया मुझे कुछ ना कुछ मीठा चाहिए, उस समय चाहिए बाबा थोड़ा सा भी। तो उस समय अगर नहीं कुछ मिला ना मुझे, तब मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा अगर फ्रिज खोली और थोड़ा सा चॉकलेट रहा तो थोड़ा सा माउथ में डाल ली। अदरवाइज मैं चॉकलेट लवर नहीं हूँ, मुझे चॉकलेट पसंद नहीं है। वैसे एक्चुअली मुझसे आप पूछते हो तो मैं मीठा लवर हूँ ही नहीं, मुझे मीठा पसंद ही नहीं है। बट मेरी बेटी को वो चॉकलेट है, इतने दिन से डाइट डाइट डाइट, पॉटी हुआ
तो नहीं दिख रही ना?
नहीं, पॉटी हुआ,
नहीं, हाँ पेट में दर्द हो रहा है।
ओहो, तो चॉकलेट मत खाओ गोल्ड।
अरे डेयरी मिल्क मेरा कमजोरी है, इतना चॉकलेट रखा है मैं कोई भी नहीं खाई हूँ।
अरे तो डेयरी मिल्क को, हाँ तो डेयरी मिल्क मत खाओ बेटा, वो वार्डरोब का गेट थोड़ा, वार्डरोब का गेट थोड़ा खुला छोड़ो, थोड़ा खुला छोड़ो।
वो कमजोरी है,
अरे कमजोर, बट तुम अपने वीकनेस के ऊपर वर्क करो, अगर वो सूट नहीं कर रहा है तो मत खाओ ना।
सबका कोई ना कोई वीकनेस होता है।
ये लड़की,
अब अब मैं अब मैं ये बनाती हूँ,
मैं बोल रही हूँ अपने जो जो मुझे गिफ्ट भेजते हैं उन सबको बोलती हूँ यार प्लीज चॉकलेट मत भेजिए।
लैक्टोज फ्री चॉकलेट भेजो,
<laughs> गोल्डी को यार, मतलब कि हाँ, तो मुझे वो दिवाली वो बहुत सारे ब्रांड के तरफ से आते हैं, आपको गिफ्ट मिलते हैं, तो उसमें मुझे ना गिफ्ट में एक ब्रांड है वो चॉकलेट, बहुत सारा चॉकलेट भेजा है, और उसमें वो चॉकलेट वो गोल्डी के फेवरेट वाले डेयरी मिल्क।
लैक्टोज फ्री डेयरी मिल्क।
और गोल्डी तो डाइट गया तेल लेने के लिए गोल्डी का वो डेयरी मिल्क।
घर में और भी बहुत सारे चॉकलेट है, लेकिन अभी तक मैं टच भी नहीं की उनको।
हाँ, गोल्डी खा किसको रही है?
जबकि मैं दिवाली में मेरे फेवरेट स्वीट्स आके रखे, मैं उसको भी नहीं छुई। प्रसाद जो था उसका भी मैं टुकड़ा लेके खाई, लेकिन मैं कुछ भी नहीं।
हाँ, और अभी खा क्या रही है तो सिर्फ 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 चॉकलेट, तो डेयरी मिल्क सिल्क है और क्या क्या है। भाई गॉड, गोल्डी इतना खा रही है, इतना लेती है टुकड़ा, खाती है पहुंची जाती है, इतना खाती है पहुंची जाती है।
दर्द हो रहा है मेरे पेट।
अभी पॉटी करके आई है, फिर से इसको दर्द हो रहा है पेट। नहीं मैं बोल रही हूँ बेटा मत खाओ, मम्मा कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ। मैं बोल रही हूँ कि मैं बोलती हूँ कि भैया
अरे मैं बहुत कंट्रोल की, मैं <laughs> नहीं हो रहा मुझसे।
<laughs>
और डेयरी मिल्क, डेयरी मिल्क मेरा वीकेस्ट पॉइंट है।
मैं बोली हूँ हाँ, तो मैं बोल रही हूँ नेक्स्ट टाइम से भाई आप लोग देख रहे हो मेरे ब्लॉग को तो प्लीज मैं, हाँ हाँ, कौन सा free
लैक्टोज फ्री lactose free chocolate भेजिए।
lactose free chocolate अगर नेक्स्ट दिवाली से गिफ्ट भेजना भी है तो वो मेरी बेटी मिलता होगा तो, अगर नहीं मिलता होगा तो चॉकलेट ही मत भेजिए, चॉकलेट चाहिए ही नहीं।
मिलता होगा शायद। नहीं, कोई और ब्रांड, डेयरी मिल्क मत भेजो।
हाँ मतलब चॉकलेट भेजिए ही नहीं, अगर भेजते हो तो कोई और ब्रांड भेजो जो कि गोल्डी खाए ही नहीं।
मुझे डेयरी मिल्क के अलावा मैं कोई भी नहीं खाती। Dairy Milk is my weakness.
Goldy रानी इतना दबा रही है पॉटी भाग रही है, इतना दबा रही है पॉटी भाग रही है, मतलब कि हाइट हो गया। मैं जब तक पाठ कर रही थी गुरुवार का, तब तक गोल्डी दो बार पॉटी कर गया।
मैं मैं बनाऊंगी मैं बनाऊंगी lactose free chocolate Dairy Milk जैसा।
हाँ अभी गोल्डी को तो पनीर भी सूट नहीं कर रहा भैया, टोफू टोफू। गुड्डू कहे नहीं तुम मुझे टोफू खिलाओ। एकदम दो साल के बच्चा के जैसा गुड्डू का बात कभी कभी ऐसा होता है, मुझे इतनी हंसी आती है। मुझे क्या कह रहा है, मैं बोली ना, हाँ नहीं मैं गोल्डी को बोली कि गोल्डी तुम्हारा टोफू का टोफू और पनीर, टोफू पालक है।
कल नहीं, मुझे टोफू खिला रही हूँ। तुम जब कल काट रही थी ना टोफू, तो पापा ऐसे देख रहे हैं।
<laughs> गोल्डी के मैं कितना मेहनत लगा मुझे पालक पनीर बनाने में। मैं पहले गोल्डी का टोफू और पालक बनाई है ना, बिना मलाई वलाई के, क्योंकि मलाई इसको सूट करेगा ही नहीं, तो उसका बनाई।
बिना मलाई ये सब।
और उसके बाद वो जो आ, मतलब पहले गोल्डी का मसाला वही था, सिर्फ मैं वो उसमें मलाई वगैरह नहीं डाली, गोल्डी का निकाल दी। उसके बाद उसमें फिर मलाई डाली और फिर गोल्ड गुड्डू के लिए पनीर और अपने लिए पनीर डाल करके फिर बनाई। गुड्डू को मैं गोल्डी को बोली, गोल्डी तुम्हारा टोफू और पालक रखा हुआ है खा लो। तो कह रहे हाँ मुझे पता है तुम भी मुझे पनीर पनीर कह के टोफू खिला दोगे।
नहीं, लेकिन खाते हैं ना तुम लोग को पता चलता कि वो टोफू है, थोड़ा सा टेस्ट कड़वाहट आता।
अरे वो थोड़ा सा वो थोड़ा करवाहट और थोड़ा सा वो ये होता है, क्या बोलते हैं, हार्ड नहीं था क्या, बट थोड़ा तो रहता है।
हार्ड नहीं था, नहीं था हार्ड। मैं बहुत अच्छा ब्रांड का मंगवाई, जबकि तुम्हारे पनीर से सस्ता है मेरा टोफू।
हाँ नहीं नहीं बराबर है बाबा टोफू।
मम्मा दो सौ ग्राम तुम्हारा पनीर भी था, मेरा टोफू भी दो सौ ग्राम था।
नहीं मेरा पनीर सौ ग्राम था,
मेरा पनीर दो सौ ग्राम था, मेरा टोफू दो सौ ग्राम था और सौ रुपए का था, और तुम्हारा
तुम्हारा टोफू हाँ तुम मेरा एक सौ बीस रुपए का था।
तो
हाँ तो ठीक है। तो गुड्डू को मैं कन्विंस नहीं तुम्हारा गुड्डू को मैं कन्विंस कर कर के कर कर के नहीं उनके, अरे बाबा नहीं नहीं हाँ तो फाइनली चलिए बहुत गप्पा हो गया, अब सो जाऊंगी यार।
सस्ता किसका हुआ? मेरा सोया मिल्क से बना है। तुम सीखो बनाना सोया मिल्क से।
क्या हे गोल्डी, हम क्या क्या सीखे, हमको नहीं सीखना कुछ भी। <laughs> जो अब नहीं सीखना मुझे कुछ भी भाई, ठीक है। तो चलिए बहुत गप्पा हो गया।
हम लोग एक बहुत अच्छी चीज पे वर्क कर रहे हैं जो आपको अगले साल पता चलेगा,
यस अगले साल पता चलेगा दिवाली के टाइम में,
उसके पहले भी पता चलेगा, या जो भी हो अगले साल
उसके पहले भी पता चल जाएगा। ओके ठीक है, तो चलिए अगले साल पता चलेगा, लेकिन अभी मिलते हैं अगले साल नहीं, मिलते हैं <laughs> सोने के बाद। अभी तो बात करते करते इतना टाइम हो गया। चलिए bye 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 bye.
बाद में।
Two hours later.
Good evening दोस्तों, अभी शाम के बज रहे हैं सिक्स फिफ्टी फाइव हो रहा है। गुड्डू अभी तक ऑफिस से नहीं आया है।
News of the day.
क्या है,
Delhi to Patna flights now costlier than Paris.
Best hit twenty-three thousand.
Very good. Okay, मैं गोल्डी को बोली हूँ अपने पापा को फ़ोन करो, थोड़ा पूछो कहाँ है। गोल्डी पापा को फ़ोन करो ना, पूछो ना कहाँ है। ओके, तो सो के उठ गई थी फाइव थर्टी he, but blog की शुरुआत इस समय की हूँ। फाइव थर्टी उठ करके थोड़ा सा उठने के बाद तुरंत कुछ मन नहीं करता ना, तो थोड़ा उठने के बाद बैठ करके वहाँ पे एज यूजुअल बैठ करके थोड़ा सा मोबाइल पे स्क्रॉल कर रही थी, अपने कमेंट्स वगैरह देख रही थी, साथ ही साथ छठ के गाने सुन रही थी। जैसे कि आप देख रहे हो छठ का गाना सुन रही थी। इस बार छठ में गई नहीं हूँ, सिर्फ डब्लू जी गए हैं। और मतलब छठ एक ऐसा पर्व होता है ना जिसमें आप घर नहीं जाते हो तो आपको बहुत बहुत अफसोस होता है, मन नहीं लगता है, तो मन एकदम उदास लग रहा है, मन एकदम नहीं लग रहा है, लेकिन क्या कर सकते हैं, नहीं।
Mom, there will be forty-eight lakh marriages in India in next sixty days.
Okay ठीक है, गोल्डी का न्यूज़ आप सुन रहे हो ना पीछे से। हाँ, तो मन नहीं लगता है, लेकिन क्या कर सकते हैं, देखिए क्या होता है नेक्स्ट ईयर। तो अभी अगले साल छठ आने में पूरा भी एक साल बचा हुआ है। जैसे आप सबको पता है मेरा डिनर तो बन चुका है, बस रात में मुझे फुल्का बनाना है। बट फुल्का बनाने के लिए मत तीन फुल्का का जो है वो आपको आटा है, बाकी मुझे फुल्का का आटा जो है वो गूँथना पड़ेगा, तो गूँथ लूँगी। आटा गूँथा रहा तो फिर आटा गूँथ के रख लेती हूँ, तो पूरा एक दिन तक मैं निश्चिंत रहती हूँ, एक दो दिन तक एक्चुअली दो दिन का एक बार गूँथ के रख लेती हूँ। तो थोड़े देर के बाद जो है वो आटा गूँथ करके रख लूँगी। आलू काट के रखी हुई हूँ जिसका मुझे भुजिया बनाना है। तो चलिए आपको कद्दू दाल दिखाती हूँ। तो आइए मेरे किचन में, किचन तो आप देख रहे हो मेरा नीट एंड क्लीन है। ये देखिए आलू जो है वो कट करके पानी में रखा हुआ है, इसको बस मुझे इसका भुजिया बनाना है। जैसे मैं कद्दू दाल बताई हूँ दोस्तों, अगर आप वैसे बनाते हो यकीन करें आपको मतलब जो लोग भी कद्दू दाल नहीं खाते हैं ना वो भी कद्दू दाल खाना शुरू कर देंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ये कद्दू दाल बनाने मतलब खाने में।
Guys, आपकी छवि
ओके,
गाइस आपकी छवि मेरे लिए जूस नहीं स्टेन कर रही है,
मैं इतनी दुष्ट है, मैं बोल रही हूँ कि खुद से थोड़ा निकाल लो, तो देखिए कैसे कैसे कर रही है। देख नहीं करूँगी, खुद से निकालो, नहीं नहीं, इतना मासूम थोबड़ा बनाओगी तो भी नहीं, इतना मासूम बनाओगी तो कर देंगे।
नहीं स्टेन कर रही है गाइस, स्टेन कर दो ना
<laughs> कर देती हूँ कर देती हूँ भाई।
गाइस। देखो, there will be forty-eight lakh marriages in India next sixty days.
भाई कितने लोग बर्बाद होने को तैयार है सोचिए भैया,
वो ये गाना सुन के जो खाए वो पछताए, जो ना खाए वो भी पछताए, तो खा के पछताना भला।
वो भी खा के पछताओ। मेरी बेटी को भी तो वो पंजाबी चूड़ा वगैरह देख करके जो है ना कहती मम्मा इसी के लिए मुझे शादी करने की इच्छा होती है। ये देखिए
नहीं, उसके लिए बिटिया के लिए, मेहंदी के लिए, आटा के लिए।
बाप रे बेटा, उतना सबके लिए आदमी बर्बाद होगा, बताओ। बाप रे भाई, ये सोलह श्रृंगार के चक्कर में आदमी बर्बाद हुआ। जो बर्बाद हो चुका है उससे पूछिए। शादी का ढोल जो है ना, उसी दिन एक सुहावना लगता है, बाकी किसी दिन सुहावना नहीं लगता, बाकी सब दिन वो बर्बादी करने वाला लगता है। ये लड़की का जूस देखिए यहाँ पर बना करके रखी हुई है। ये जूस इसको सुबह से बना हुआ है और जूस जो है वो सुबह से अभी तक नहीं पी है, पता है क्या। तो चलिए उसको जूस को छान करके उसको मैं दे देती हूँ ताकि वो पी ले एटलीस्ट। फिर मिलते हैं आप लोगों से।
One hour later.
मेरी क्या खा रही है?
कद्दू दाल बहुत टेस्टी,
कैसा बना है मेरा बच्चा? मेरा बच्चा कैसा बना है?
बहुत टेस्टी।
टेस्टी बना है, thank you. जैसे कि आप देखे हो, ये है मेरा बाघ बकरी, चाय हमेशा रिश्ते बनाए। अभी मैं आ गई हूँ अपने लिए भुजिया बनाने के लिए, तो अभी मैं बनाऊंगी खुद के लिए भुजिया। अच्छा, मुझसे बहुत लोगों ने इस कढ़ाई के बारे में पूछा है। आज एक्चुअली ये साफ़ उतने अच्छे से नहीं हुआ है, देख रहे हो आप, यहाँ पर हल्का सा जला हुआ का दाग है, बट इसमें आप पूछते हो थोड़ा भी दाग नहीं रहता है, कुछ भी नहीं रहता है, एकदम क्लीन हो जाता है, जला तो रहता ही नहीं है, बहुत बेहतरीन है। मुझसे आपका कमेंट आ रहा था कि ये किसका है, तो ये विनोद का है और बहुत साल पहले इसका रिव्यू कर चुकी थी मैं, ठीक है ना। सारा पुराना बर्तन सब जो है वो मैं हटा चुकी हूँ, सारा नया बर्तन है अभी मेरे किचन में। ये जो है ना, इस कढ़ाई को नहीं हटाई हूँ क्योंकि इस कढ़ाई के जैसा कोई एक और कढ़ाई लूँगी तभी मैं इसको हटाऊंगी, क्योंकि इसमें चूड़ा का भूजा हो, कचौड़ी हो, पकौड़ी, ये सब वो बहुत टेस्टी बनता है, इसलिए इसको मैं नहीं हटाई हूँ। तो अभी तो मैं भुजिया बनाने वाली हूँ और अभी मैं आपको किचन बालकनी में लेके चलती हूँ। आज वॉशिंग मशीन नहीं लगाई हूँ दोस्तों, आज थर्सडे है ना, तो बहुत लो साउंड कर रही हूँ। तो ये वॉशिंग मशीन आज वैसे ही भर के छोड़ी थी मैं कि कपड़ा धोऊंगी, बट मैं धोई नहीं हूँ कपड़ा। और अभी ये धोबी जी के यहाँ जाने वाला कपड़ा सब फोल्ड करके रखा हुआ है। अभी किच बालकनी में आते हैं। ये है मेरी माता रानी, देखिए मेरी माता रानी को, ठीक है। और अभी मुझे तुलसी जी में जल वगैरह मतलब जल तो मतलब थोड़ा मिट्टी सूखा सूखा लग रहा है। सुबह मैं जल दी हूँ बट अभी सूखा लग रहा है, तो थोड़ा सा जल देना है। यहाँ पे तुलसी जी सब आई हुई हैं, मिट्टी एकदम ड्राई हो गया है, तो सोच रही हूँ कि मैं इसमें जल दे देती हूँ। मनी प्लांट मेरा जो बेटा बेटी मुझे गिफ्ट किया था, ये बेटा मेरा गिफ्ट किया था मुझे, या बेटा बेटी दोनों मिलकर, नहीं बेटा गिफ्ट किया था ये मुझे, मेरे बर्थडे में गिफ्ट किया था, तो ये वाला है, ठीक है। तो ये जो है ना गोल्डी के लिए क्विल्ट है, आ, अभी वो कॉलेज में उसको बहुत ठंडी लगती है, मुझे बोल रही थी कि मुझे बहुत ठंडी लगती है मम्मा, तो मुझे ये एक्चुअली ख़रीदना था क्विल्ट उसके लिए, बट ऐसा संयोग हुआ कि जैसे मैं बोलती हूँ ना कि दिवाली में मुझे बहुत सारे गिफ्ट मिलते हैं, आ, तो ये जो है ये गिफ्ट में मुझे मिल गया ये क्विल्ट, तो मुझे ख़रीदना नहीं पड़ा। और सच में मुझे ख़रीदना था गोल्डी के लिए, बट मुझे ख़रीदना नहीं पड़ा और ये ब्रांड के तरफ से मुझे गिफ्ट मिल गया, तो ये मुझे मेरे यूज़ का हो गया। तो ये वॉश कर दी हूँ मैं, तो गोल्डी लेकर के चली जाएगी, तो ये मुझे ख़रीदना नहीं पड़ा। और कलर भी इतना सूदिंग है, इतना अच्छा कलर है कि गोल्डी को भी ये पसंद आ गया, तो मैं वॉश कर दी हूँ इसको, गोल्डी दे दी। आज कपड़ा वैसे ही बालकनी में पड़ा हुआ है दोस्तों, आज मन ही नहीं किया है मुझे कि आज मैं कपड़ा वॉश करूँ। ये कल का कपड़ा है जो फैलाई थी, आज इसको उतारी भी नहीं हूँ। थर्सडे को मैं बहुत लो साउंड करती हूँ, तो ये कपड़ा जो है वैसे ही रखा हुआ है बालकनी में। ठीक है, ये मेरा एलोवेरा का प्लांट है जो कि पूरी तरह से पप्पा जब आ, पप्पा के इस बार आने के पहले इसको काट दूंगी मैं यहाँ से, क्योंकि पप्पा हमेशा बोलते हैं इसको काट दो बेटा, इसको काट दो बेटा, तो इसको काट दूंगी मैं, सोच रही हूँ दिल के ऊपर पत्थर रख के। मैं एलोवेरा खरीद ले रही हूँ लेकिन मैं इसको नहीं काटती हूँ, मुझे पता नहीं, मुझे दिल से लगता है कि अरे यार मैं इसको कैसे काटूँ, क्योंकि मेरे गार्डन में लगा हुआ है, पता नहीं कौन सा मेरा, पता नहीं कौन सा सेंस मेरा समझ नहीं आता है। तो चलिए थोड़ा सा भुजिया बना लेते हैं, फिर जल वगैरह डालते हैं।
Some time later.
तो दोस्तों भुजिया बन चुका है, दो तीन चम्मच खा चुकी मैं जल्दी जल्दी, फिर याद आया कि ओ आप लोगों को तो मैं दिखाई ही नहीं। तो ये देखिए मेरा आलू का भुजिया, बहुत सारा लाल मिर्च डालती हूँ, बहुत सारा लाल मिर्च डालती हूँ, ऐसे ऐसे करके खाने में मुझे बहुत अच्छा लगता है। भुजिया खा लेती हूँ, फिर बात करती हूँ।
Two hours later.
I remember when I saw your face from afar. In an instant I was changed. You with your friends, but I was taken. I embarrassed myself, but couldn't wait. And I smile when I think of the day I asked you a question in a public place. Loving you was the best choice I never made.
'Cause every day I wanna be better. I wanna give what you've given me. My world, your
Some time later.
हाँ तो आप देख रहे हो ये है गोल्डी। अभी गोल्डी क्या कर रही है? तो अभी
मैं एम्ब्रॉयडरी करना सीख रही हूँ। सबसे पहले मम्मा मुझे काथा वर्क सिखा रही है।
हाँ, कौन सा वर्क सिखा रही हूँ?
काथा।
काथा वर्क। और काथा वर्क
ये मेरी नानी को पता चलेगा कि उस, उसकी नतनी, उनकी नतनी ये सीख रही है तो वो इतनी खुश हो जाएगी ना, प्रफुल्लित हो जाएगी।
हम्म और फॉर your kind information दोस्तों, आपकी छवि को साड़ी बनाने से लेकर के, चादर बनाने से लेकर के, कुशन बनाने से लेकर के हर चीज बनाने आता है। चलिए बाय बाय।
ये क्रिएटिविटी यहीं से आया,
अब सब छोड़ दी हूँ। आँख आँख न क्या समथिंग बोलते हैं ना, का आँख न समथिंग समथिंग नाम नयन सुखो वाली हालत हो गई।
पहले नहीं आता था, अब आ रहा है,
कुछ दिखेगा ही नहीं तो बनाऊंगी क्या।
इससे इधर से आ रहा है।
चलिए बाय बाय।